सोशल मीडिया पर इन दिनों एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है वाइरल वीडियो में ट्रेन के AC कोच में भारी भीड देखने को मिल रही है वीडियो में देखा जा सकता है कि इतनी भीड है कि AC कोच का दर्वाजा भी बंद नहीं हो रहा है वीडियो को शेयर करने वाले शक्स ने दावा किया है कि AC स्लीपर कोच में कई लोगों को कथे तौर पर बिना टिकेट यात्रा करते हुए देखा गया था वहीं वीडियो वाइरल होने के बाद रेलवे में संग्यान लेते हुए वीडियो का पूरा सच क्या है ये बता आ गया है दरसल कबिल नाम के एक यूजर ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक वीडियो शेयर करते हुए लिखा है कि भीड भारती ट्रेनों के सबसे प्रीमियम कोच में से एक तक पहुँच गई है उन्होंने अपने एक्स अकाउंट पर ये भी लिखा कि दरवाजे खुले होने के कारण ट्रेन का एसी ठीक से काम नहीं कर रहा था उन्होंने रेल मंतरी अश्विनी वैशनव को टेक करते हुए उनसे जरूरी कारवाई करने का आगरह किया था वहीं वाइरल वीडियो पर संग्यान लेते हुए रेल मंतराले ने वीडियो की सत्यता की जाच की जसके बाद रेलवे की ओर से ट्विट करके जवाब भी दिया गया इस पर जवाब में यूजर ने बताया कि मंत्राले ने आज का वीडियो कुछ ब्रामक बताने के लिए शेयर किया है जो 14 अप्रेल को हुआ था उन्होंने लिखा आपकी धमकी भारतियों को भारतिय रेलवे द्वारा दी जाने वाली खराब सेवा को उजागर करने से नहीं रोक पाएगी तो आपकी इस वीडियो को लेकर क्या राया है हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इससे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल खबर विबाग को सब्सक्राइब करना ना भूले